हेलो दोस्तों, A.K Electronics में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि चवालीस चालीस का amplifire हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया था। तो हमने दोस्तों इसमें वायरिंग तो कर दी है, वायरिंग के लिए आया था। और फिलहाल दोस्तों उसने कस्टमर ने ये भी कहा है कि हम इसे बारह वोल्ट से तो चला रहे हैं, यानी कि डीसी के, पर दोस्तों उसे चलाना है बिजली से भी। तो इसमें दोस्तों एक कैपेसिटर लगा हुआ है और एक रेक्टिफायर के लिए इसमें दोस्तों डायोड लगा हुआ है, जिससे कि दोस्तों डीसी से चल सके। पर अब चलाना है दोस्तों उसे एसी से। तो उसके लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा, हमें लगाना होगा इसमें दोस्तों ट्रांसफार्मर। तो ट्रांसफार्मर क्यों लगाया जाता है? ट्रांसफार्मर दोस्तों जिससे कि दोस्तों हमारा ये एसी से चल सके। अब फिलहाल दोस्तों हमने कैमरा सेट कर लिया, फिलहाल हम आपको एक बार दिखाने की कोशिश करते हैं कि कैसे कैसे दोस्तों यहाँ पर हम इसे एसी से चला सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमारे पास दोस्तों ट्रांसफार्मर है जो कि दोस्तों इसे दे रहा है जीरो बारह। ठीक है, फिलहाल मैं आपको एक बार दिखाता हूँ यहाँ पर लगा के, यहाँ पर कितनी वोल्टेज आ रही है फ़िलहाल इसकी। ठीक है, मैंने लगा दिया है इसे सीरीज बोर्ड में। और यहाँ पर दोस्तों मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर्स को हमें डीसी पॉइंट पर लगाना है, यानी कि डीसी वोल्टेज पे, जिससे कि हमारे चेक हो सके। ठीक है, डीसी नहीं एसी। ठीक है, फिलहाल दोस्तों हमें एसी पे लगाना है क्योंकि ये एसी करंट निकालता है ये जो रहता है ट्रांसफार्मर। तो फिलहाल दोस्तों हम इसे लगा लेते हैं और यहाँ पर फाइनली आपको दिखा देते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो, दूसरी प्रोब लगाता हूँ अभी, ये करंट नहीं लगेगा, एसी कम वोल्टेज होती है ये चौदह पॉइंट पैंतालीस। ठीक है, तो ये दोस्तों वोल्टेज तो ठीक दे रहा है हमारा ट्रांसफार्मर, और नया ही लाए हम वैसे भी इसे ख़रीद के। अब हमें दोस्तों इसे कैसे लगाना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, और वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों, तभी अच्छे समझ में आने वाली है। तो अगर आपको दोस्तों ये एसी वोल्टेज से चलाना है तो हमें दोस्तों आपको पहले बारह वोल्ट का एक ट्रांसफार्मर लाना होगा, जीरो बारह का। और दोस्तों उसे लगाने के लिए आपको क्या-क्या करना पड़ता है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों अगर आप बारह वोल्ट से चला रहे हैं डीसी से, तो याद रहे दोस्तों अगर आपको एसी से चलाना है तो ट्रांसफार्मर और प्लस में रेक्टिफायर और एक कैपेसिटर जो कि दोस्तों हमारा इसमें लगा होता है, ठीक है, पीसीबी में। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, चार डायोड की इसमें भी जगह दे रखी है, यानी कि चार डायोड क्यों लगाए जाते हैं, रेक्टिफायर के वजह से। अगर दोस्तों आप नए मैकेनिक हो तो उसके वजह से मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि रेक्टिफायर लग के जब भी आपका ये यहाँ पर चल पाता है। ठीक है, ये रेक्टिफायर क्या काम करता है, माइनस टू प्लस। तो फिलहाल दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर हमने लगा दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों अभी पहले फ़िलहाल हम इसके प्रिंट जो है सफा करते हैं, क्योंकि अच्छे से प्रिंट सफा होंगे जब भी हम दोस्तों यहाँ पर वर्क कर सकते हैं, वरना आप प्रिंट सफा कर को नहीं करोगे तो वहाँ पर दोस्तों आपकी वो भी प्लेट के प्रिंट जो है वो भी फट सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों पहले आपके सामने सफा करेंगे प्रिंट और फिलहाल आपको दिखाएंगे। तो फिर दोस्तों इसे लगाने के बाद आप चाहे एसी से चलाओ चाहे आप इसे डीसी से चलाओ, दोनों तरफ से आप इसे चला सकते हो। ठीक है, उससे कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। तो दोनों से मैंने आपको बता दिया कि कैसे कैसे चलाना है। और फिलहाल दोस्तों वर्क भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ, जो प्रैक्टिकल है वो आपको समझ में आ जाए। तो ये दोस्तों अड़तालीस का है, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हो चौवन जीरो आठ। ठीक है, चौवन जीरो आठ का ये यहाँ पर डायोड है जो कि आप देख सकते हो।
ठीक है दोस्तों, चारों डायोड आपको ऐसे लगाने हैं, चौवन जीरो आठ। तो चारों डायोड को कैसे लगाना है दोस्तों, आपको रेक्टिफायर बनाना होगा। रेक्टिफायर बनाने के लिए दोस्तों माइन प्लस प्लस वाले एक तरफ रखने हैं और माइनस वाले एक तरफ। जैसे कि दोस्तों इसमें वैसे छपा भी रहता है, अगर नहीं है तो आप मेरी रेक्टिफायर वाली जाके दोस्तों आप वीडियो देख सकते हो और उसमें आपको समझ में भी आ जाएगा। तो फिलहाल मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ वैसे भी, ठीक है। तो इसी डायोड को भी ऐसे लगाना है जैसे इसमें प्रिंट हुआ हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने ये वाला तीसरा वाला भी डायोड लगा दिया है। और इसे चलाने के लिए दोस्तों वैसे तो दो ही डायोड बहुत रहते हैं, पर हमें दोस्तों चारों लगाने होंगे। चारों किस वजह से, अगर बाई चांस एक ही फूकता है डायोड, जब भी आप प्रैक्टिकल करते हो उसमें आपको पता चल जाएगा, ठीक है, उसमें फिर भी एक ही फूकता है और यह ज़्यादा से ज़्यादा दो हो जाते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ, ये बिल्कुल अच्छे तरह से लग गई है। अब हमें दोस्तों इनमें सोल्डिंग कर देंगे और उसके ट्रांसफार्मर के वायर कहाँ लगाएंगे वो भी आपको दिखाएंगे। तो वीडियो को अंत तक बने रहना, जब भी आपको समझ में आएगा। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे कि दोस्तों आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड आपको न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो फिलहाल दोस्तों हमने यहाँ पर सोल्डिंग कर दी है, थोड़ी सी और रह रही है तीनों डायोड की। तो तीनों डायोड के अच्छे से सोल्डिंग करके फिर आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों सोल्डिंग बिल्कुल अच्छे तरह से होनी है, जो कि हम आपको एक बार दिखाएंगे भी, ठीक है। तो आप देख सकते हो दोस्तों सोल्डिंग अच्छी तरीके से हो चुकी है। और दोस्तों हम लाइव वीडियो इस वजह से नहीं बनाते क्योंकि हमारी दुकान में जो है कस्टमर बार-बार आते रहते हैं और उसमें डिस्टर्ब भी होता है। तो फिलहाल दोस्तों लाइव वीडियो इस वजह से नहीं बन पाती है, साथ ही साथ शूट करते हैं और शूट करने के बाद दोस्तों आवाज़ अलग से लगानी पड़ती है हमें। तो इस वजह से दोस्तों हम यहाँ पर आपको दिखा जो दिखा रहे हैं वो बिल्कुल रियल होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। वैसे आप भी इसे चाहे ट्राई कर सकते हो, जैसे हमने आपको दिखाया। अगर आप डीसी बारह वोल्ट से चला रहे हैं तो आप दोस्तों एक ट्रांसफार्मर लाना होगा जो कि हमारे दोस्तों जीरो बारह के लिए अवेलेबल होता है मार्केट में। तो जीरो बारह का आप ट्रांसफार्मर ला के आप यहाँ पर दोस्तों इसे एसी से भी फ़िलहाल चला सकते हो, ठीक है। बस आपको क्या करना होता है, एक ट्रांसफार्मर लगाना होता है और चार रेक्टिफ यानी कि चार डायोड रेक्टिफायर बनाने के लिए, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो जो ज़्यादा लंबे हो चुके हैं लेग, उन्हें हमने यहाँ पर काट दिया है और फिलहाल मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, ठीक है। फाइनली कनेक्शन कर गए। तो फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हो हमने यहाँ पर इसे हटा भी दिया और चला के भी दिखाऊंगा दोस्तों, हमारा चलेगा या नहीं चलेगा वो भी मैं आपको वीडियो के अंत में दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो फिलहाल दोस्तों हमने बिल्कुल अच्छे तरह से यहाँ पर सफा कर दिया है। और थोड़ा दोस्तों अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ये डीसी वाला जो है बारह वोल्ट के लिए, वो भी दोस्तों यहाँ पर मैं आपको लगा के दिखाऊंगा। जहाँ पर दोस्तों पहले लगा हुआ था वहाँ पे ही लगा सकते हो वैसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर इसे लगा दिया है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरह से लग चुका है और ये यहाँ पे लगाना है, जहाँ पर हमारा लगा हुआ है माइनस प्लस पे वहीं लगाना है। और अब मैं आपको दोस्तों इसके ट्रांसफार्मर के वायर दिखाता हूँ। ट्रांसफार्मर के वायर कहाँ पर लगाने हैं वो भी आप देख लीजिए। फिलहाल दोस्तों मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ ट्रांसफार्मर के वायर कहाँ पे लगाने हैं आपको।
ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो है ट्रांसफार्मर के वायर यहाँ पर फ़िलहाल दोस्तों जहाँ पर हमने 12 वोल्ट के कनेक्शन दिए, यानी कि डीसी 12 वोल्ट के, यहाँ पर ही दोस्तों आपको इसके भी देने हैं ट्रांसफार्मर के, क्योंकि ये भी जीरो बारह है तो ये भी हमारे दोस्तों जीरो बारह ही आप मान सकते हो, वैसे डीसी है और वो दोस्तों एसी वोल्टेज देता है, तो एसी से कन्वर्ट यानी कि माइनस माइनस देता है, तो माइनस को कन्वर्ट करने के लिए यानी कि प्लस में कन्वर्ट करने के लिए आपको रेक्टिफायर ज़रूरी होता है लगाने के लिए। ठीक है, तो वही मैं दोस्तों आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर रेक्टिफायर हमने चार डायोड लगाए हैं और फिर प्लस में एक कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि दोस्तों हमारा बारह वोल्ट देता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल यहाँ पर हमने लगा दिया। अब फिलहाल दोस्तों हम इसे कैसे चेक करेंगे, अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर हमने कनेक्शन तो कर दिए हैं, कनेक्शन करने के बाद दोस्तों अब फिलहाल आपको फाइनली दिखाने की कोशिश करते हैं, यहाँ पर चलता है नहीं चलता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए जो ये ट्रांसफार्मर के वायर है जो मैंने पहले भी लगा रखे थे, जो अभी मैंने फ़िलहाल आपको चेक करने के लिए ट्रांसफार्मर को चेक करने के लिए दिखाया था, तो वही वो ये वायर है। और अभी मैं आपको एक बार इसमें एसी वोल्टेज दे के दिखा देता हूँ। एसी वोल्टेज हम दोस्तों कुछ भी काम करते हैं सबसे पहले आपको चेक करना होता है सीरीज में, तो आपको फाइनली सीरीज में चेक करके जब भी आप यहाँ पर कस्टमर को दे सकते हो। ठीक है, आपको बिल्कुल टेस्ट करके देना है। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हो एसी वोल्टेज से बिल्कुल अच्छे तरीके से चल चुका है। तो कनेक्शन का चाहिए आप यहाँ पर दोस्तों इसका वो भी खींच सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या फोटो भी ले सकते हो। ठीक है, अब मैं दोस्तों आपको डीसी से दिखा देता हूँ। डीसी से आपको पहले आपने एसी से चेक कराया मैंने, और फिर आपको मैं दिखाता हूँ डीसी से चेक करा के। डीसी से कैसे चेक करना है, यानी कि बारह वोल्ट डीसी से जो भी हमारे दोस्तों हमारे बारह वोल्ट से जो भी चलता है Amplifire, वो हमारे दोस्तों बारह वोल्ट के लिए यहाँ पर हमने वो लगा रखी है सप्लाई। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ डीसी के बारह वोल्ट। तो यहाँ पर आप देख लीजिए डीसी के बारह वोल्ट यहाँ पर, ठीक है, तो आप देख सकते हो ग्यारह पॉइंट बावन। तो दोस्तों यहाँ पर चलने के लिए अवेलेबल है इतने वोल्टेज से, तो इतने वोल्टेज से चलाता हूँ अभी मैं फ़िलहाल। मैंने आपको सामने वे तार हटा दिए जो कि हमारे दोस्तों एसी से थे, अब मैं दोस्तों आपको डीसी से दिखा रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों डीसी की वोल्टेज जो कि हमने दोस्तों यहाँ पर वायर के कनेक्शन कर दिए हैं। ठीक है, और फिलहाल दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ पर 12 वोल्ट से भी चल चुका है, यानी कि ब्लूटूथ तो वहाँ पर कार्ड पे लिखा आ चुका है। तो दोस्तों उससे कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, चाहे आप इसे एसी से चलाएं चाहे आप इसे दोस्तों डीसी से चलाएं, बस इसे 12 वोल्ट चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरह से चलेगा। और आपको अगर ऐसी काम करना है तो आपको रेक्टिफायर लगाने होंगे और रेक्टिफायर के साथ आपको ट्रांसफार्मर भी लगाना होगा। और 12 वोल्ट दोस्तों डीसी से चलाना है तो फिलहाल एक डायोड लगा के चला सकते हो। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।